सफेध रंग का दिखने वाला ये जहास दुनिया के सबसे ताकतवर देश अमेरिका के राश्टरबती का है जिसे एरफोर्स वन की नाम से जाना जाता है इसे हवा में उरता हुआ white house भी कहा जाता है असल में ये दिखने में ये plane दूसरे air planes की तरह दिखता है लेकिन ये दुनिया का सबसे advance और high security aeroplane है आखिर क्या खास है इस प्लेन में और क्यों इसे दुनिया का सबसे सुरक्षत प्लेन का जा था आज के इस वीडियो में आप जान जाएंगे अठारा माई 1954 के दिन जब अमेरिकी राष्टपती का चार इंजन वाला कुलनबाइन टू प्लेन अमेरिकी स्टेट नौर्थ कैरोलिना के तरफ जा रहा था जिसका कॉल साइन एरफोर्स 8610 था इस प्लेन में टाइट सेक्योरिटी के साथ उस समय के अमेरिकी राष्टपती ड्वाइट डेविड, LKE, Eisenhower और उनकी पूरी टीम तैना थी यूएस एरफोर्स का काम था कि वो उस एरफोर्स को पूरी सेफटी के साथ लेंड करवाएं जब इस प्लेन को लेंड करवाने के लिए तैयारी की जा रही थी तभी एक प्रॉब्लम आ गई हुआ ये के एक नए प्लेन ने उस रडार में एंट्री मारी और एरट्रेफिक कंट्रोलर को कन्फ्यूज कर दिया क्योंकि उस प्लेन का कॉल साइन भी एरफोर्स 8610 था और प्लेन मॉडल हुबा हुव ऐसा ही था जैसा यूएस प्लेन के प्लेन का था जैसे तैसे प्लेनिंद तो हुगया लेकिन ये प्रेजिडेन की सक्यार्यटी में एक बड़ा लूप फ़ोल था तबी से President अब जिस भी प्लेइन में सवारी करते थी, तो उस प्लेइन का नाम Automatically Air Force One पर जाता था, ये एक Radio Call Signal का Code Name था, ये हर उस प्लेइन में होता है जिसमें President ट्रेवल करेंगी, ताकि इसके Radio Signal लाम से ही Traffic Controller को पता चल जाए कि इसमें President है, इस प्लेइन में सफर करने वाले लोग 4000 स्क्वेर फीट का फ्लोर स्पेस इस्तमाल कर सकती है, इसमें वो सारी सुविधाय मौजूद हैं जो President को White House में मलती है, ये इतना बड़ा है कि इसके अंदर बड़ा Office, Conference Room, Main Cabin में 20 Business Class सीटों के साथ, दो गैलरी, दो लेवर ट्रीज और Storage स्पेस भी बना हुआ है, तो अगरी से बड़ी High Technology वाली मिसाइल और Nuclear Attack भी इस प्लेइन का कुछ नहीं विगार सकता, अगर कभी इस पर हमला हो, तो भी इस जहास पर खरोज तक नहीं आएगी, ये प्लेइन Anti-Hacking Security System के साथ साथ, NTE, Nuclear और Anti-Missile System से लेस है, और शायद आपके कानों से धुआ निकल जाए क्योंकि इस प्लेइन को एक घंटे इस्तमाल करने का खर्च 17 करोड रुपए है, और जैसे कि हम जानते हैं कि आम तोर पर प्रेसेंजर प्लेइन में उतरने चड़ने के लिए सीडियां और लगेज उतारने का काम कोई थर्ड पार्टी कमपनी करती है, लेकिन इस जहास में ये सभी काम आटोमेटिक तरीके से होते हैं, इसके साथ ये टेकनोलेजी प्लेइन में बाकी स्टाफ के बैक्स को भी स्कैन करता है, इस प्लेइन में इतनी ताकत है कि कितने भी बड़ी ए वार के टाइम ये प्लेइन दुश्मन के खेमे में बंदास एंट्री ले सकता है, सभी तरह की दवाईयां अवलेबल हैं, जिससे मेडिकल एमर्जेंसी के टाइम प्रेजिडेंट की तवियत को कोई नुकसान ना हो, सिर्धर्द से लेकर ऑपरेशन तक का सारा इंतिजाम इस प्लेइन में हैं, यहां बाकी प्लेइन की तरह खाने का मेन्यू नहीं है, बलकि खास दोर पर शेफ रखे हुएं, लेकिन इने भी सेक्योरिटी के वज़े से बाहर से सामान दाना मना हैं, इस स्पेशल एरक्राफ्ट के साथ एक और प्लेइन चलता है, जो बिलकुल इसी की कॉपी होता है, हवाई सफर के दोरान अगर कभी धरती पर नुकलियर अटेक या किसी और वज़े से सारे कनेक्शन तूट जाएं, तो इस प्लेइन में बैठी स्पेशल इंटेलिजेंस फोर्स से आसमान में रहकर भी दुनिया के किसी भी कोने से कॉन्टेक्ट किया जा सकता है, और इंस्ट्रेक्शन दिये जा सकते हैं, आपको अमेरिकी राश्ट्रपती ये शानदार हवाई जास कैसा लगा, क्या आपने कभी ऐसे किसी ऐरोप्लेन के बारे में सुना है, हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा